हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rohit Goswami Law Classes में। आज हम आपको कराने वाले हैं LLB first year sem first paper है हमारा 1004। इस पेपर की सबसे बड़ी समस्या क्या आ रही है बच्चों को कि इसमें ये नहीं पता कर पा रहे हैं कि ये सर सब्जेक्ट कौन सा है। कहीं पे IPC लिखा मिल रहा है, कहीं पे भय ऐसे लिखा मिल रहा है, कहीं पे लॉ ऑफ क्राइम लिखा मिल रहा है, कहीं पे द इंडियन पीनल कोड लिखा मिल रहा है, कहीं पे लिखा मिल रहा है उनको भारतीय दंड संहिता। तो आप सभी को मैं एक जानकारी देना चाहता हूं, ये पांचों नाम एक ही के हैं, IPC, भैदेसे, law of crime, the Indian penal code, भारतीय दंड संहिता, ये पांचों नाम एक ही सब्जेक्ट के हैं, ठीक है ना। ये सबसे कंफ्यूजन हो रहा है बच्चों में, तो बता चुका हूं ये पांचों नाम एक ही के हैं, कंफ्यूजन मत होना भाइयों, है ना। चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। अब हमारा जो क्वेश्चन है सर्वाधिक मात्रा में जो बूझा जाता है और हमारी नॉलेज के लिए सर्वाधिक उत्तम है, ठीक है। बलवा और दंगा में अंतर। बलवा और दंगा में अंतर को समझने से पहले आपसे सिर्फ मेरी इतनी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को भी लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा मात्रा में हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करो और बेल आइकन घंटी को दबा लो, क्योंकि जब भी हमारी आप वीडियो आएंगी आपको तुरंत पता चल जाएगा। और यह सिलसिला आपकी वीडियो का आपका यहीं नहीं रुकने वाला है। आपको ये आप जब तक लॉ करोगे आपके ऑल सेमेस्टर की ऑल सेमेस्टर के क्वेश्चन आंसर ऐसे ही मिलते आपको रहेंगे, ठीक है ना। ये नहीं है कि आपके फर्स्ट सेम का हमने प्रोवाइड करा दिया, सेकंड सेम का नहीं दे रहे, सेकंड का कर दिया, थर्ड का नहीं दे रहे, आपके प्रत्येक सेमेस्टर का दिया जाएगा, प्लस आपको लॉ से रिलेटेड सब जानकारी दी जाएंगी। देखो इसलिए मैं ये चीजें बोलता हूं क्योंकि किसी बच्चे को एक क्वेश्चन की जरूरत है, वो एक देख रहा है और उस समय वो दूसरी वीडियो को नहीं देखे तो उसको इतनी तो नॉलेज हो जाएगी कि हाँ इस चैनल पे और भी वीडियो आती रहेंगी, ठीक है। हम समझते हैं बलवा और दंगा में अंतर, है ना।
हंगामा या दंगा, देखो इसके दो नाम हैं, समझ लेना, हंगामा या दंगा दो नाम है, या बलवा। देखो हंगामा और दंगा अलग है। हंगामा और दंगा सेक्शन किसमें है? 156 में, एक सौ उनसठ में है। और बलवा भारतीय दंड संहिता की धारा सेक्शन 146 में है। मैंने आपसे ये बोला था कि भाइयों, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल पे अभी तक अगर पार्ट वन और पार्ट टू नहीं देखा है, मैंने एक वीडियो बनाई है सेक्शन पार्ट वन, पार्ट वन और पार्ट टू, ठीक है, इनको जाके हमारी प्लेलिस्ट से जाके देख लो। प्लेलिस्ट में कोड एक सौ चार, एक सॉरी एक हजार चार के नाम से, कोड एक हजार चार के नाम से, IPC कोड एक हजार चार के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें जाकर आप इसे देख सकते हो। जिन बच्चों ने ये वाली पार्ट वन और सेकंड देख रखा है उनके चालीस नंबर तो पक्के हैं पेपर में, उससे ऊपर आप इंक्रीज और कर सकते हो, ठीक है ना। ये मैं वहां करा चुका हूं। धारा एक सौ उनसठ में परिभाषित दंगा के अपराध के गठन के लिए कम से कम दो व्यक्तियों का होना आवश्यक है। हंगामा या दंगा सिद्ध करने के लिए या दंगा करने के लिए कम से कम दो व्यक्तियों का होना आवश्यक है। कम से कम कितने व्यक्ति हो? दो व्यक्ति हो, ठीक है। पहली बात तो हमारी ये क्लियर हो जाती है। धारा एक सौ उनसठ के में परिभाषा परिभाषित दंगा अपराध के गठन के लिए कम से कम दो व्यक्तियों का होना आवश्यक है। इसके विपरीत देखते हैं, धारा एक सौ छियालीस के अंतर्गत बलवे के अपराध की रचना के लिए कम से कम पांच व्यक्तियों का होना आवश्यक है। बलवा केवल तभी सिद्ध हो सकता है जब बलवे को करने, करने के लिए पांच व्यक्ति उपस्थित हो। अगर पांच से एक भी व्यक्ति कम है तो वहां बलवा नहीं माना जाएगा, ठीक है। यहां पे कितने व्यक्ति हो? पांच व्यक्ति हो, ठीक है। आगे आ जाओ। अंडरलाइन इसीलिए कर रहा हूं कि आप समझ पाओ, आपको अच्छे से दिख पाए, ठीक है ना, आप कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि ये यूनिक है, आपको कभी पता ना चले, ठीक है। इस अपराध के लिए केवल वे ही व्यक्ति दंडनीय किए जाते हैं जो वास्तव में दंगे में भाग लेते हैं। देखो दंगे में क्या है, पहले तो कम से कम दो व्यक्ति हो, भाई दंगा होगा कम से कम दो व्यक्तियों में तो झगड़ा होगा। कभी कोई अकेला व्यक्ति आपस में झगड़ा करते देखा है? अपना अकेला व्यक्ति आपस से झगड़ा थोड़ी कर सकता है। तो झगड़े के लिए कम से कम दो व्यक्ति हो। हंगामा या दंगे का मतलब है झगड़ा, झगड़ा भी हो सकता है। हंगामा या दंगा या झगड़ा करने के लिए कम से कम दो व्यक्ति हो, आपस में ही तो दो व्यक्तियों की तो लड़ाई होगी, अकेला व्यक्ति थोड़ी लड़ेगा, ठीक है।
और इस अपराध के लिए केवल वे वे ही व्यक्ति दंडित किए जाते हैं जो वास्तव में दंगे में भाग लेते हैं। इसमें दो व्यक्ति भाग ले रहे हैं लड़ाई में तो दोनों के दोनों दंडनीय होंगे। इस अपराध में भाग लेने वाले व्यक्तियों के अलावा वे व्यक्ति भी दंडित किए जाते हैं जो विधि विरुद्ध जमात के सदस्य हैं, भले ही उन्होंने वास्तव में बल का प्रयोग नहीं किया हो। ठीक है, यहाँ पर वे व्यक्ति भी दंडनीय होंगे। जैसे पाँच व्यक्ति तो होने अनिवार्य हैं ही हैं, पाँच व्यक्ति होंगे तभी बलवा कहलाया जाएगा। पाँच व्यक्तियों से अलग और व्यक्ति हैं जो वहाँ पर विधि विरुद्ध जमात कर रहे हैं, वहाँ पे रुक गए हैं, बलबे में उनका साथ दे रहे हैं, तो वो भी क्या होंगे, अपराधी कहे जाएँगे। ठीक है, आगे चलते हैं। यह अपराध किसी सार्वजनिक स्थान पर किया जाता है। यह अपराध किसी भी स्थान पर किया जा सकता है। सार्वजनिक स्थान को समझते हैं। सार्वजनिक स्थान वह स्थान होता है जैसे सार्वजनिक जहाँ पर बहुत लोग रहते हैं, बहुत लोग रहते हों। जैसे यहाँ कोई मोहल्ला है, यहाँ पे घर बने हैं, ये सब घर बने हुए हैं, ठीक है, यहाँ पे घर बने हुए हैं, रात के ग्यारह बज रहे हैं, रात के बारह बज रहे हैं, ए और बी ने आके यहाँ पे क्या कर दी, फाइट, फाइट स्टार्ट कर दी, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्या कर रहे हैं, ये भाई रास्ता कैसा है, सार्वजनिक है। ये कहेंगे हमारा भी अधिकार है लड़ाई करने का, भाई सार्वजनिक रास्ता है, हम क्यों नहीं कर सकते हैं। भाई सार्वजनिक रास्ता तो है, आप इस पे लड़ाई झगड़ा तो कर सकते हो, बशर्ते आप इस पे यहाँ पे जो है आप किसी और व्यक्ति को परेशान नहीं कर सकते हो। यहाँ पे क्या है, और व्यक्ति क्या हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, ठीक है ना। एक बात क्लियर हो गई। यह अपराध किसी सार्वजनिक स्थान पर किया जाना चाहिए। कहां पे किया जाना चाहिए, सार्वजनिक स्थान पे। आगे चलते हैं। यह अपराध किसी भी स्थान पर किया जा सकता है, सार्वजनिक हो या निजी हो, यह कहीं भी किया जा सकता है। इसमें दंगा करने वाले व्यक्तियों का कोई सामान्य उद्देश्य नहीं होता। यहाँ पर जो लड़ाई झगड़ा कर रहे हैं, कोई दारू पीकर ही लड़ पड़ता है, कोई रास्ता चलते में आपस में लड़ चल पड़ता है, अरे तूने मुझे गाली क्यों दी, अरे तूने मुझे थप्पड़ क्यों मारा, अरे ये हो जाएगा वो हो जाएगा, ये होता है झगड़ा, लड़ाई, हंगामा, दंगा, ठीक है ना। इसमें उद्देश्य ये नहीं होता अगर कोई व्यक्ति दूध लेके जा रहा है, आपका हल्का सा उसमें पाम लग जाए और दूध जो बिखर जाए, छलक जाए, तो वहाँ पर जो झगड़ा होगा वहाँ ये उद्देश्य नहीं होगा कि दूध अब तू मुझे ला के देगा।
ये कोई उद्देश्य पहले से थोड़ी था कि हम दूध बिखेरने चलेंगे और उसका दूध बिखर जाएगा, और जब मेरा दूसरा व्यक्ति कह रहा है कि मेरा जब दूध बिखर जाएगा तो मैं दूध मांगूंगा, ये कोई उनका उद्देश्य थोड़ी था। ये तो सडनली अचानक जो दुर्घटनाएं होती हैं, जो अचानक केस होते हैं, ये उसमें आता है। इसमें दंगा करने वाले व्यक्तियों का कोई सामान्य उद्देश्य नहीं होता, ये तो अचानक ही हो जाती हैं। बस में जा रहे हो, आपको सीट के ऊपर ही लड़ाई हो गई, आपका उद्देश्य थोड़ी था कि हम बस में जाएंगे और सीट के पीछे हमें लड़ाई करनी है, ये आपका कोई उद्देश्य थोड़ी था, ये तो अचानक हो गई। बिना किसी सामान्य उद्देश्य के बलवा नहीं हो सकता। बलवे में क्या है, हमारा उद्देश्य जरूर होना चाहिए कि हम जिस स्थान पर जा रहे हैं वह निश्चित हो और वहां पे बैठकर ही तो हम बलवा करा जाएगा। तो बलवे में क्या होगा, स्थान निश्चित होगा। ठीक है, आगे आ जाओ। बलवे की अपेक्षा दंगा कम गंभीर अपराध है। देखो बलवे की अपेक्षा दंगा क्या है भाई, दंगा तो एक दो लोगों में हो गया, एक आध घंटा चल गया, कोई बात नहीं है, थोड़ा गुस्सा नरमी होगी, आदमियों की बात टल जाएगी। तो बलवे की अपेक्षा दंगा कम गंभीर है। यहां पे करेंगे जो बलवा है वो ज्यादा गंभीर है, बलवे की अपेक्षा दंगा कम गंभीर अपराध है। दंगे की अपेक्षा बलवा अधिक गंभीर अपराध है। दंगे की अपेक्षा यानी दंगे से ज्यादा बलवा गंभीर अपराध है। या हम इसे ऐसे याद कर सकते हैं, दंगा कम गंभीर अपराध है, ऐसे याद कर सकते हैं, दंगा कम गंभीर अपराध है। ठीक है, बलवा अधिक गंभीर अपराध है। आप इसे कैसे भी याद कर सकते हो, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी होगी। यह क्वेश्चन हमारा 10 नंबर में भी आ सक-, आ सकता है और 20 नंबर में भी आ सकता है, ठीक है। वेरी शॉर्ट में भी आ जाएगा और शॉर्ट में भी आ जाएगा। उम्मीद करता हूं मैंने जो आपको ये वीडियो कराई है सागर में गागर भर के, आपको अच्छी लगी होगी। ज्यादा से ज्यादा मात्रा में comment, like, share and subscribe करो और बेल आइकन, आइकन घंटी को दबा लो। जब भी हमारी जुड़ी हुई वीडियो आपके सब्जेक्ट से जुड़ी हुई वीडियो आएगी, आपकी घंटी बज जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि हाँ वीडियो आ गई है और आपको तैयारी करने में कोई देर नहीं होगी, ठीक है ना। तो चलते हैं, आप मेहनत करो, मैं आपके साथ हूं। जय हिंद, जय भारत।